Hello welcome back to my channel. आ गई हूँ आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सा आइडिया लेके, जो कि है आपके पुराने कपड़ों को यूज़ को लेके। तो पुराने कपड़े जो बिल्कुल भी यूज़ में नहीं आते हैं, ना ही किसी को देने लायक रहते हैं, ना ही पहनने लायक रहते हैं, उन कपड़ों का आप भी बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो इस आइडिया को देखने के बाद आप अपने पुराने कपड़े कभी भी कचरे में नहीं फेंकेंगे। तो बहुत ही सुंदर सा आपके लिए एक DIY लेके आई हूँ। बहुत ही सुंदर सा आपके लिए एक DIY लेके आई हूँ। इस तरीके के पुराने कपड़ों का यूज़ करके मैंने और भी बहुत सारे वीडियोस, आइडियाज़ आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके ज़रूर देखना। तो उसके लिए ना मैंने सबसे पहले जो पुराने कपड़े होते हैं उनका ना मैंने इस तरीके से पीसेस कट कर लिए हैं सभी कपड़ों के। देखो आप देख सकते हैं, आप रेक्टेंगल या स्क्वायर में किसी तरीके से भी आप कट कर सकते हैं, कोई भी साइज़ में आप कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने बहुत सारे कपड़े कट कर लिए हैं। और अगर आप सिलाई भी करते हैं तो उनमें से ऐसे बची खुची कतरन होती हैं, उनको भी फेंकने की बजाय उनका भी आप इसी के साथ में अच्छा यूज़ कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे जो मैं कपड़े सिलाई करती हूँ तो उनके जो ऐसे कतरन होती हैं जो फेंक देती हूँ मैं अक्सर, तो उन्हीं में से कुछ इस तरीके के पीसेस निकाल के उनको इस तरीके से अच्छे से सेट कर लिया है। मतलब इधर उधर से आड़े टेढ़े होते हैं ना, तो उनको काट के ऐसे कर लिया है, कोई स्क्वायर पीस में, कोई रेक्टेंगल पीस में ऐसे। तो जब हम कोई ये कुछ चीज़ बनाते हैं तो अगर आप स्क्वायर पीस कट करें तो सभी के पीसेस स्क्वायर होने चाहिए, अगर रेक्टेंगल कट करें तो सभी रेक्टेंगल होने चाहिए। तो जो भी साइज़, जो भी आप जिस तरीके का फैब्रिक कट कर रहे हैं तो एक ही साइज़ का कट करिएगा। तो कोई भी साइज़ का कट कर सकते हैं, लेकिन एक आ, मतलब सेम साइज़ के कट करना। तो इस तरीके से ना मैंने ये सभी कपड़ों को ऐसे कट करके रख लिया है। आप देख सकते हैं ये इतने सारे कपड़े हैं। तो इन्हीं को ना अभी हमको सिलाई करना है, तो शुरू करते हैं। आप, आपको आइडिया अच्छा लगा तो आप इसको ट्राई ज़रूर करना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो शुरू करते हैं।
जैसे मैंने पहले बताया कि आ, कोई भी शेप में आप कट कर सकते हैं, रेक्टेंगल या स्क्वायर में पीसेस आप कट करके रख लीजिए। और उसके बाद देखो जैसे मैंने ये दो पीस लिए, इनको ऐसे जॉइंट कर लेना है, यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। जब सिलाई इसको लग जाएगी तो ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या करना है, इतना हो गया, उसके सेम इसी तरीके से मैंने ये रेडी कर लिया है ऐसे सिलाई लगा के। दो तीन चार पाँच जितने भी मतलब जितना भी बड़ा आपको बनाना हो उस हिसाब से इसको ऐसे पीसेस को जॉइंट करते जाना है। और और अब यहाँ पे आपकी मर्ज़ी है, आप कितने भी कलर यूज़ करने चाहते हैं वो वाले आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने सभी कलर मल्टी कलर ही समझ लीजिए वो बना लिए, इस तरीके की लंबी लंबी पट्टियाँ बना ली हैं। तो इस तरीके से ना पहले रेडी करके रख लेना है इसको सभी पट्टियों को। मतलब आपको लंबाई पट्टियों की उतनी ही बनानी है, जो भी आप चीज़ बना रहे हैं उसी हिसाब से। या फिर आप लाइनिंग पहले कट कर लीजिए या फिर प्लास्टिक जो ले रहे हैं वो उसको पहले कट कर लीजिए। अब यहाँ पे मैं प्लास्टिक बोरी का बैग का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि आटा बैग या राइस बैग होते हैं। कोई भी आपके पास बोरी पड़ी हो उसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो मैंने जितना वो आ, मेरे पास वो प्लास्टिक बैग था ना उस उस हिसाब से मैंने उतनी लंबाई में मैंने ये पीसेस कट कर लिए हैं। और अब इनको ऐसे जॉइंट करना है। जैसा आपने देखा मैंने एक पीस को एक दूसरे पीस के ऊपर ऐसे उठा के रख दिया है ऐसे, है ना। तो अब इसको इस तरीके से यहाँ पे स्टिच कर देना है। और जब ये सिलाई हो जाएगा उसके बाद इसी तरीके से इसको ऐसे सीधा करते हुए दूसरा वाला पीस है इसको इसके ऊपर रख के स्टिच कर लेंगे। मतलब सभी पीसेस को इसी तरीके से हम अटैच कर लेंगे। तो ये भी आपको कितने आपको ये पट्टियाँ रेडी करनी है वो भी आपके रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। जो भी आप प्लास्टिक बैग जितना आपका बड़ा हो या फिर लाइनिंग ले रहे हैं तो लाइनिंग जितनी बड़ी हो उस हिसाब से उतनी पट्टियों को आप अटैच कर सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से इतना बड़ा ये बना लिया है जिस हिसाब से प्लास्टिक थी। तो दो मैंने बनाए हैं क्योंकि दो प्लास्टिक का यूज़ करके मैं एक बड़ा सा बैग बनाने वाली हूँ जो कि मतलब कि बेड के अंदर के जो सामान होता है उसके यूज़ के लिए या फिर आपके घर में रजाई, कंबल वगैरह होते हैं उसमें ये वो भी इसमें आ जाएँगे। मैं इतना बड़ा बना रही हूँ तो जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है उतना बड़ा छोटा बना सकते हैं। तो ये मैंने दो बैग लिए हैं, दो प्लास्टिक बैग लिए हैं, उस हिसाब से मैंने दो पीसेस ये रेडी किए हैं। अब सिलाई लगाने के बाद ना इसको इस तरीके से प्रेस ज़रूर कर लेना है। प्रेस करने से ना ये आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग आ रही है प्रेस से। और जो सिलाइयाँ होती हैं वो अच्छे से बैठ जाती हैं और उसके बाद प्लास्टिक को अटैच करना आसान हो जाता है। अब ये मैं इसको लगा रही हूँ पिन। ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ना, ये भी मैंने बनाया है खुद ही पिन लगाने के लिए। इस तरीके से ना जैसे अभी मैं पिन लगा रही हूँ तो ना इधर उधर पिन रखती हूँ तो गिर जाती है कहीं ना कहीं, तो फिर इस तरीके से ये आसान हो जाता है ऐसे पिन को यूज़ करना और निकालना। और ये इसका वीडियो भी मैंने बनाया था, अपलोड किया हुआ है। अगर आप ये इस तरीके का बनाना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं उसका वीडियो कैसे मैंने बनाया। तो उसके बाद इस तरीके से मैंने सभी साइड से इसको पिन कर दिया है और अब इसको इस फैब्रिक के साथ अटैच कर देंगे। और अटैच कैसे करना है, ये तीन साइड से करना है, एक साइड खुली रखनी है, चाहे ये साइड रख लो चाहे वो ऊपर वाली साइड रख लो, तो एक साइड खुली रखनी है, बाकी तीन साइड से हमको इसकी सिलाई लगानी है। सेम उसी तरीके से ये वाला पीस भी रेडी कर लेना है। तो देखो मैंने ये तीन साइड से सिलाई इस तरीके से लगा दी है और ये साइड से मैंने इसको खुला रखा है, ये वाली बड़ी वाली साइड से। तो पीछे से ये तीन साइड से मतलब सिलाई लगा के ये एक साइड खुली रखी है। तो अब क्या करना है, ये वाला जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना जितना भी उसको कट कर देंगे, इसके बराबर हम इसको कर लेंगे। सभी साइड से जो भी कोई एक्स्ट्रा फैब्रिक है या कहीं से भी कुछ भी निकला है वो सब काट देना है। तो अब इसको कर लेंगे सीधा, ऐसे ये कॉर्नर है इनको अच्छे से ऐसे सीधा कर लेना है, कॉर्नर्स को अच्छे से निकाल लेना है। तो इस तरीके से इसको सीधा कर लिया है। तो दोनों पीसेस को मैंने सिलाई लगा ली थी और इस तरीके से इसको सीधा कर लिया है। अब ये बहुत आसान है, बस इतना इसका बनाने के बाद आगे बहुत जल्दी ये बन जाता है। तो अच्छे से इसकी सिलाइयाँ निकालते हुए एकदम अच्छे से सेट कर लेना है। उसके बाद ये अब जो खुली साइड है ना, तो यहाँ से हमने इसको सीधा किया है, इसीलिए हमने इसको खुला रखा था। तो अब इसको इस तरीके से ना फोल्ड करते हुए यहाँ पे पिन लगा लेंगे और पिन लगाने के बाद इसको आ, सिलाई लगाएंगे। पिन लगाने से क्या होता है, थोड़ी आसानी हो जाती है सिलाई लगाने को और आगे पीछे नहीं होता है, क्योंकि ये जो प्लास्टिक है ना मैं यूज़ कर रही हूँ ये काफ़ी हार्ड है, ये आटा बैग है, ये काफ़ी हार्ड है, तो इसको पिन लगाए बिना सिलाई लगाना थोड़ा मुश्किल है, तो फिर इसलिए इसको पिन लगा रही हूँ तो आसानी से सिलाई लग जाती है। जब भी आप इस तरीके के प्रोजेक्ट बनाएं तो आप उसके आपके मशीन की सुई 18 नंबर यूज़ करें। और उसके बाद सेम इसी तरीके से यहाँ ये वाले पीस को भी मैंने ऐसे ही ये साइड से स्टिच कर लिया है और पिन इसके साथ साथ में निकालते निकाल दी थी मैंने जब सिलाई लगाई। अब दोनों पीसेस को ऐसे एक दूसरे के बराबर रखना है सेट करके ऐसे, ठीक है। और सेट करने के बाद अब इस पर लगानी है सिलाई, यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगानी, ये यहाँ और यहाँ, तीन साइड में सिलाई लगानी है। और इसको पिन लगा लेते हैं पहले, तो वहाँ की सिलाई लगाने के टाइम पे ये आगे पीछे ना हो। और जैस जो हमने जो मैंने अभी पट्टी फोल्ड की थी ना पिन लगा के पहले प्लास्टिक और ये फैब्रिक को यहाँ पे ये वाली फोल्ड की थी, ये वाली साइड खुली रखनी है। और उसके बाद ये तीनों साइड पे यहाँ से शुरू करके सिलाई यहाँ से यहाँ तक ख़त्म कर देनी है। तो जहाँ से सिलाई शुरू करनी है और ख़त्म करनी है वहाँ से थोड़ा सा सिलाई को पक्का कर देना है ज़रूर। और अब देखो सिलाई मैंने लगा दी है, पिन इसकी निकाल देनी है। और देखो अब ये जो कॉर्नर है ना, इन कॉर्नर्स को ऐसे मिलाना है। देखो मैंने जैसे दिखाया ना आपको, नीचे वाली सिलाई और ये साइड वाली जो सिलाई थी, इन दोनों को आपस में मिला के ऐसे इनका सेंटर में इसको ले आना है। इस तरीके से इसका एक ट्रायंगल बना लेना है। ये नीचे वाली सिलाई है, ये ऊपर जो साइड वाली सिलाई है वो वाली है। तो इसको मैंने इस तरीके से सेट कर लेना है। और नीचे जो इसके अंदर जो फैब्रिक है उसको भी प्लास्टिक के बिल्कुल बराबर से ही सेट करना है। और अब यहाँ पे मार्क लगाया है जो कि या ये कॉर्नर से चार इंच अंदर है और इसी कॉर्नर से ही मैं यहाँ से भी नाप लेके थोड़ा सा अंदाजे के लिए नाप ले रही हूँ। साढ़े चार इंच यहाँ से है तो नीचे से भी साढ़े चार, ये दोनों साइज़ बराबर होने चाहिए। और यहाँ पे ऐसे तो ये थोड़ा सा देखो मैंने सीधी सिलाई लगाया मार्क लगाया था ना तो भी थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था। तो ये इस तरीके से जब मैंने इसको मेजर किया तो यहाँ पे साढ़े चार आया तो इस तरीके से इसको सीधा मार्क कर लिया। अब यहाँ पे भी पिन लगा देंगे और यहाँ ये सिलाई लगाने के बाद इस पिन को निकाल देंगे तो ऐसे सीधी सिलाई लगा देनी है। सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी चार इंच का मार्क लगाएँगे। उसके बाद यहाँ पे आसानी से साढ़े चार इंच का जैसे दूसरे वाले को लगाया है सेम उसी तरीके से साढ़े चार इंच का लगा के सीधा इसको मार्क कर देंगे ऐसे। तो ये वाला जो मार्क है ना, आप पाँच इंच छः इंच भी लगा सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी बड़ा बैग बनाया है। अगर आप छोटा बैग बना रहे हैं या पाँच किलो की थैली या प्लास्टिक बैग यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको कम रखना है, चार या पाँच रखना है। तो उसके बाद ये मैंने दो हैंडल लिए हैं तीन इंच इसकी चौड़ाई है, उन्नीस इंच इसकी लंबाई है। तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, हैंडल छोटा बड़ा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितना मेरे पास फैब्रिक था तो मैंने उतना यूज़ कर लिया है। ये थोड़ा बहुत आगे पीछे छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो ये सिलाई लगा ली है मैंने, हैंडल रेडी कर लिए हैं और इसको भी सिलाई लगा दी है। और ये जो सिलाई से निकला हुआ एक्स्ट्रा ये पार्ट था इसको कट कर देंगे। तो कट करने के बाद यहाँ आप यहाँ फिनिशिंग पट्टी लगा के इसको फिनिश भी कर सकते हैं कि अगर धागे वगैरह निकलते हैं तो इसको फिनिशिंग पट्टी लगा सकते हैं। तो मैंने अभी नहीं लगाई है, अब इसको मैं आपको सीधा करके दिखा देती हूँ। और इस तरीके से पहले सीधा कर लिया है और अब इसके हैंडल लगा देने हैं। तो देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है ये बैग। इसको ऐसे डबल फोल्ड करके इसका सेंटर लगा लेना है, यहाँ पे इधर भी सेंटर वाला मार्क लगा लेना है। उसके बाद यहाँ से ढाई इंच इधर ढाई इंच इधर लगाते हुए मार्क आ, मतलब सेंटर वाले मार्क से ढाई इंच इधर ढाई इंच उधर लगाना है। तो सेम उसी तरीके से दूसरी साइड भी लगा लेना है। तो अब इसको ऐसे स्टिच कर देंगे। तो ये मैंने हैंडल लगा दिए हैं और ये हैंड बैग जो बड़ा सा बैग बन के रेडी हो गया है। और अब ये जो है ना, जो मैंने आ, कट किया था, जो मैंने चार इंच का मार्क लगाया था, तो मुझे ना वो थोड़ा छोटा लग रहा था, तो मैंने एक इंच और बढ़ा के आ, लगा दिया था उसको। थोड़ी सी सिलाई एक इंच और बढ़ा के लगा दी थी, तो ये थोड़ा सा और चौड़ाई में हो गया। तो इस तरीके से ये बैग बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। और आप सोच सकते हैं कि ये जो पुरानी कपड़े होते हैं या फिर ऐसी छोटी छोटी कतरन होती है जो हम अक्सर फेंक देते हैं उनको बेकार समझ के कि ये किसी काम नहीं आने वाले, ऐसे ही कचरा है। तो देखो उसी कचरे को यूज़ करके मैंने, और प्लास्टिक जो हम फेंक देते हैं थैलियाँ खाली करने के बाद, तो उसी का यूज़ करके कितना अच्छा ये और बड़ा बैग बनाया है। दस दस किलो की दो थैलियों का मैंने यूज़ किया है। बीस इंच की लंबा ये बीस इंच और इसकी जो हाइट है।
ये हुई है रेडी पंद्रह इंच। तो इतना बड़ा ये बैग बन के रेडी हो गया है। तो इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लगा, कोई खर्चा नहीं लगा इसमें, ना ही मैंने इसमें ज़िप लगाई है। तो आप इतना बड़ा ये बैग बना है ना, ये फ्लोर मैट है, इतना मोटा है ये, इसको देखो मैं इसमें रख रही हूँ और भी मैं मैट इसके अंदर रख रही हूँ। तो आप इसमें रज़ाई, कंबल या फिर बेड में जो भी आपके कपड़े खिलरे पड़े हों उनको आप ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। और आप अगर थोड़ा सा और मज़बूत बना लें और अच्छा बना सकते हैं तो बना लें। और इसका भी, ये भी मैंने बनाया था एक मैट, इसका भी वीडियो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा और सुंदर मैट बना था, ये भी पुराने कपड़ों का यूज़ किया हुआ है। आप इसको लगेज बैग या ट्रैवल बैग के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना। Thank you for watching.